विजुअल देख के आप सबको ये पार्क जैसा लग रहा है ना, पर ये पार्क नहीं, एक +2 Science College है।
हाय फ्रेंड्स, ये बच्चे मुझे मिल गए। हमारा जो टिफ़िन सेंटर है वहाँ पे, जो karchamal में एक छोटा सा टिफ़िन सेंटर है, वहाँ पे पूरी मिलता था। वहाँ पे खाने के वक्त ये बच्चे मुझे मिल गए, तो इन्होंने अपनी college मुझे लेके आ गए। ये जो college है यहाँ पर इन बच्चों का लास्ट ईयर है, इसके बाद ये college गर्ल्स college बन गया है। तो जो ये लोग पूरा जो college का गार्डन है, जो
जिसको पूरा botanical Garden बना दिए हैं,
सारे पेड़ के पास में लिखा हुआ है उसका साइंटिफिक नेम क्या है, और बहुत सारे चीज़ें इन्होंने बनाए हैं। मैं डिटेल में वीडियो में आपको दिखाऊंगी। तो पहले मिल लीजिए इन बच्चों से। नाम क्या है
पूर्ण भद्रा।
तुम्हारा?
प्रभाकर चला।
प्रभाकर?
चला।
हाँ, तुम्हारा?
यह है Odisha की nabarangpur डिस्ट्रिक्ट की एक गवर्नमेंट +2 Science College जो karchamal में है। ये एक नया college है जिसको Odisha गवर्नमेंट ने 4-5 साल पहले ही बनाया है, स्पेशली एस टी एस सी बच्चों के लिए। जब से ये college बनाया गया है तब से यहाँ पर को एजुकेशन चल रहा था, मतलब बोथ बॉयज़ एंड गर्ल्स यहाँ पे पढ़ रहे थे। इस एरिया में ये पहला साइंस college है और जो भी college है जहाँ पर साइंस स्ट्रीम है वो बहुत दूर में ही है, पर इसी साल से ये college को गर्ल्स college बना दिया गया है। तो बॉयज़ और यहाँ पे पढ़ नहीं पाएंगे, इसलिए जो लास्ट बैच के बॉयज़ थे ना, जो +2 साइंस इस साल कंप्लीट कर रहे हैं, जिन बच्चों को आप 3-4 बच्चों को यहाँ पर मिले और बहुत सारे बच्चे हैं जिनको मैं नहीं मिल पाई और आपसे भी नहीं मिला पाई, वो सब मिलके ये college को, कैंपस को इतना सुंदर बनाया है। मुझे क्यूरियोसिटी हुआ कि ये बच्चे, इनका तो पढ़ने का प्रेशर भी बहुत ज़्यादा रहता है +2 साइंस में, फिर भी इन्होंने इतना समय कहाँ से लाया इतना सब कुछ करने के लिए और क्यों किया। इनका कहना ये था कि इनका ये लास्ट ईयर है, इसके बाद ना ये आ पाएंगे इस college को, ना इनके जैसा कोई बॉयज़ आ पाएंगे पढ़ने के लिए, तो इसलिए इन्होंने ये सारे चीज़ बनाया ताकि उन्हें याद रखा जाएगा। मैंने पूछा तुमने बनाया मतलब तुमने हाथ से बनाया या फिर तुमने आइडिया दिया और कोई मिस्त्री जो सीमेंट में काम करते हैं उन्होंने बाहर से आके बनाया? उन्होंने बोला नहीं नहीं, हमने ही बनाया। मैंने तो आश्चर्य हुआ, अरे तुम तो साइंस के student हो और ये सब बनाने के लिए आर्ट हैंड होना चाहिए, मतलब आर्टिस्ट को पता होना चाहिए कि शेप कैसा होता है, स्ट्रक्चर कैसा बनता है, उसका डायमेंशन क्या होता है, तो बहुत सारी चीज़ें होता है ना एक्स कल्चर बनाने के लिए, तो ये सब कैसा हुआ? तो उन्होंने बोला कि हमारे क्लास में कुछ कुछ बच्चे थे जिनका आर्ट हैंड अच्छा था और हमारे प्रिंसिपल भी थे, वो मल्टी टैलेंटेड है, वो भी हर काम में आइडिया देते थे और हेल्प करते थे, तो हम सब ने मिलके ही ये सारे चीज़ें बनाए। जैसे कि जिसका आर्ट हैंड है वो जो फाइनल शेप देने वाला काम वो करता है, स्ट्रक्चर कैसे बनेगा वो बताता है, बाकी बच्चों को जो काम आता है वो करते हैं, जैसे कि पानी लाना, मसाला, अ, मिक्स करके देना,
तो ये सब काम हर बच्चे मिलके करते थे। सबसे पीछे इंटेंशन ये है कि हमारा college था जिसको हम अभी तक हमारा सोचते थे, वो सुंदर भी दिखेगा और हमें याद भी रखा जाएगा। तो इसके अंदर जितने सारे स्कल्पचर देख रहे हैं ना, जैसे कि अजगर है, कंगारू है, हिरन है, हाथी है, मछलियाँ है, मत्स्यकन्या है, फूलों है, बहुत सारी चीज़ें हैं, सबके सब इन बच्चों ने ही बनाया है। सत्रह अठारह साल के कुछ बच्चे, मतलब एक ही ईयर की कुछ बच्चे अगर चाहकर इतना कुछ बना सकते हैं, इतना सुंदर बना सकते हैं उनके college को, तो सोचिए तो हर कहीं पे कितना सुंदर बन सकता है, हमारी दुनिया कितना सुंदर हो सकता है। Karchamal की ये बच्चे सच में अनमोल है। हाय बच्चे, आप सबको बहुत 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 धन्यवाद और बहुत सारा प्यार। ये जो मत्स्य कन्या देख रहे हैं ना, यहाँ पे पानी चालू नहीं था, तो मुझे दिखाने के लिए बच्चों ने भाग के गए और पानी ऑन किया ताकि मैं देख पाऊँ और उसका रिकॉर्डिंग ले पाऊँ। college की कैंपस जितना सुंदर है, वहाँ के बच्चे भी उतने ही अच्छे हैं और मुझे लग रहा है वहाँ का college भी उतना ही अच्छा होगा। पर मैंने आपको अभी तक नहीं बताया कि मैं इस college में कैसे जाके पहुँची और उसका रिकॉर्डिंग कैसे कर पाई। मैं कोटपाड़ की लिम्भटा गांव से जा रही थी नरपदर गांव, जो कोरापुट में एक tribal गांव है। वहाँ पर मुझे मिलना था परजा ट्राइब के लोगों से, तो उनका रहन सहन देखना था मुझे। तो रास्ते में जब जा रहे थे ना, तो वहाँ पे थोड़ा सा लेट हो गया था, नौ साढ़े नौ बज गए थे और तब तक मैंने टिफ़िन नहीं किया था। टिफ़िन करने के लिए karchamal के बाद एक लेफ्ट साइड में एक टिफ़िन स्टोर है, वहाँ पे रुका। तो ये बच्चे सारे वहाँ पे मुझे मिल गए। तो मैं टिफ़िन करते वक्त कुछ कुछ मेरा एक्शन कैमरे में वीडियो ले रही थी, तो उनको पता चल गया कि मैं वीडियो लेती हूँ। तो उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया उनको college जाने के लिए और उनका ये जो कोशिश जो उन्होंने सब बनाए हैं वो सब आप तक पहुंचाने के लिए। तो बच्चों के बात मैं कैसे डाल सकती, तो मैं पहुंच गई उनकी college और आप ये देख रहे हैं वीडियो। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत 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 शुक्रिया। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके पास में जो बेल आइकन है जिसमें अ लिखा है उसको भी क्लिक कर लीजिए, ताकि मेरे आगे वाले जितने सारे वीडियो है ना उसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगा और आप इतने अच्छे अच्छे कंटेंट देख पाएंगे। Thank you.